अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। Welcome to my channel Zaika Nirala. Zaika Nirala में आज हम बनाने वाले हैं मज़ेदार सी fishbiryani. तो चलें रेसिपी स्टार्ट करते हैं। fishbiryani बनाने के लिए सबसे पहले मैं आप लोगों को मसाले बता देती हूँ जो हमने मछली के ऊपर लगा के रखने हैं दो से तीन घंटे के लिए। दो किलो मैंने मछली ली है, उसके लिए हम लेंगे वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर, टू टेबल स्पून कुटी हुई लाल मिर्चें, नमक one table spoon, one table spoon पिसा हुआ गरम मसाला और वन टेबल स्पून पिसी हुई लाल मिर्चें हम लेंगे। इसके बाद अब हम लेंगे टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और ये छः नींबू, इनका रस लेंगे। छः से सात नींबू का हम रस लेंगे। Six to seven tablespoon lemon juice होना चाहिए, या फिर आप लोग लेमन जूस की जगह six to seven spoon white vinegar भी यूज़ कर सकते हैं। अब नींबू का रस और अदरक लहसुन का पेस्ट एक बाउल में डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद तमाम सूखे मसाले इसमें डाल के मिक्स कर लेंगे। अब फ़िश का एक एक पीस लेते जाएंगे और मसाला उसके ऊपर कोट करते जाएंगे। हमने तमाम मसाले मछली के ऊपर नहीं डालने हैं, एक एक पीस उठाना है और मछली के ऊपर मसाला अच्छी तरह से लगाना है। मसाला जब मछली के ऊपर लग जाएगा तो हम दो से तीन घंटे के लिए मछली को मैरिनेट करेंगे और उसे फ्रिज में रख देंगे। अगर आप लोग चाहें तो एक दिन पहले ही मसाला लगा के रख सकते हैं, उससे फ़िश का टेस्ट और ज़्यादा एनहेंस हो जाएगा। अब हम इस फ़िश को डीप फ्राई कर लेंगे। डीप फ्राई हम इसे कर लेंगे और फ़िश को हम नाइन्टी परसेंट तक फ्राई करेंगे। टेन परसेंट हम इसे कच्चा रहने देंगे ताकि ये जब हम चावल का दम लगाएं तो उसके साथ भी ये कुक होगी। ये देखिए फ़िश हमारी फ्राई हो चुकी है। अब इस फ़िश का ऑयल जो बचा था, जिस ऑयल में हमने फ़िश को फ्राई करा था, उसी ऑयल में अब हम biryani का मसाला तैयार करेंगे। उसी ऑयल में हम पहले प्याज को गोल्डन ब्राउन करेंगे और उसके बाद तमाम मसाले हम डाल देंगे, जिस तरह से हम biryani masala तैयार करते हैं। Biryani मसाले की रेसिपी का लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। मैं इससे पहले दो तीन बार biryani बनाना बता चुकी हूँ और Home made biryani masala जो मैंने बनाना बताया था वो भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। सेम वैसे ही हमने biryani masala तैयार करना है। अभी हमारे biryani मसाले की ये भुनाई हो रही है, अच्छी तरह से हम इसकी भुनाई करेंगे। टमाटर हमारे गल जाए तो फिर हमारा ये biryani masala तैयार है।
एक किलो मैंने सेला राइस लिए हैं। मैंने एक किलो चावलों के हिसाब से ही biryani का मसाला तैयार किया है। दो किलो फ़िश ली है और एक किलो हमारे चावल हैं। अब ये मैंने थोड़ा ऑयल बचा लिया था जिसमें मैंने फ़िश फ्राई की थी, पूरा मैंने नहीं डाला था, थोड़ा सा मैंने बचा लिया था ताकि जब मैं चावलों को दम लगाऊंगी तो ऊपर से ये थोड़ा बहुत डालूंगी। आप लोग देख सकते हैं इस मसाले, इस ऑयल में भी कितने ज़्यादा मसाले हैं। इसी वजह से हमने इसी में ये तैयार किया है biryani masala, ताकि जो फ़िश का टेस्ट है वो हमारे biryani मसाले में भी आ जाए। अब आप लोग देख सकते हैं ये चावल मैंने बॉयल करके रखे हुए थे, सेला राइस लिए हैं। दो घंटे पहले अच्छी तरह से वॉश करके इसे भिगो दिया था और उसके बाद इसे बॉयल कर लिया, जिस तरह से biryani के चावल बॉयल करते हैं, थोड़े बहुत मसाले डाल के, इलायची, दालचीनी, बादियान का फूल, तेज़पत्ता, एक दो हरी मिर्चें और वन टेबल स्पून सिरका डाल के इसे बॉयल कर लिया था नमक के साथ। आप लोग देख सकते हैं चावल पूरे पक्के हुए हैं। अब जो biryani के ऊपर ये थोड़े बहुत मसाले हैं जो मैंने शामिल करे थे चावल बॉयल करते वक्त, वो हम इसके ऊपर से हटा लेंगे। अब हम चावलों की तह लगा देंगे। अभी मैंने आधे चावल पतीले में डाल दिए हैं, उसके ऊपर एक कटी हरा धनिया, पुदीना और पाँच से छः हरी मिर्चें डाल दी हैं। अब हम इसके ऊपर biryani masala डालेंगे जो हमने तैयार करा हुआ था। Biryani masala डालने के बाद हम इसके ऊपर चावलों की दूसरी लेयर लगा देंगे। अगर आप लोग चाहें तो ये थ्री स्टेप्स में भी कर सकते हैं, मैं टू स्टेप्स में कर रही हूँ, सिर्फ दो लेयर लगा रही हूँ चावलों की। अब दूसरी लेयर चावलों की लगाने के बाद हम इसके ऊपर फ्राई करी हुई फ़िश रख देंगे। जितनी भी हमने फ़िश फ्राई की है हम पूरी इसके ऊपर रखेंगे। फ़िश को रखने के बाद अब हम इसके ऊपर ये जो मसाला है ये भी डाल देंगे, जो हमने फ़िश फ्राई करने के बाद जिस बर्तन में निकाला था, तो उसमें जो ऑयल और थोड़ा बहुत मसाला था वो भी हम डाल देंगे, क्योंकि इन सब चीज़ों में बहुत ज़्यादा टेस्ट होता है इस ऑयल में। अब ये जो रिमेनिंग ऑयल था वो भी हम इसके ऊपर डाल देंगे। थोड़ा सा ऑयल हमने बचा लेना है, पूरा ऑयल नहीं उस वक्त यूज़ करना है, ताकि ऊपर से भी थोड़ा डालें। अब हम इस biryani को दम लगा देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए। थोड़ा सा फूड कलर डालेंगे ताकि biryani का कलर आए इसमें। पंद्रह से बीस मिनट बाद हमारी ये biryani तैयार होगी, अच्छी तरह से इसमें भाप भर जाएगी तो हम इसका फ्लेम ऑफ कर देंगे। मेरी biryani अब ये दम आ चुकी है, आप लोग देख सकते हैं कितनी अच्छी इसमें भाप भरी है, स्टीम कितनी अच्छी निकल रही है इसमें से। अब जो ये फ़िश के पीसेस हैं हम इसके ऊपर से ये हटा लेंगे ताकि हम biryani के चावलों को अच्छी तरह से मिक्स कर सकें। फ़िश के पीसेस के साथ biryani के चावल अच्छे से मिक्स नहीं होंगे क्योंकि फ़िश टूट जाएगी।
अब ये देखिए biryani के चावल अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसे डिश में निकाल लेंगे, इसे सर्व करेंगे। ये हमारी मज़ेदार सी fishbirynai तैयार है। आप लोग को रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। और आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, बेल का आइकॉन होगा उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा, बहुत सारा दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।